देखो क्वेश्चन नंबर 28 को भी समझा रहा है, 28 को ध्यान देंगे, 27 आई भेज दिया आप लोग को, आप और आप लोग सॉल्व करके हमको भेजिए। 28 देखिए, ये भी बढ़िया क्वेश्चन है और ये भी बहुत आसान, ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, देखने से ही लग रहा है, आपसे आसानी से समझ जाएगा, सिर्फ वन टाइम आपको समझाना पड़ेगा। देखिए समझा रहे हैं, सबसे एक नंबर में आप निकालेंगे income from salary. Income from salary में देखिए पहला कंडीशन में क्या है, सैलरी दिया हुआ आपका एक नंबर, देखिए आप इनकम फ्रॉम सैलरी निकालेंगे एक नंबर में, तो देखिए सैलरी रिसीव कितना हुआ है इंदौर से, 5,28,000 रुपया। तो सैलरी अर्न करके दिखा देंगे 5,28,000। बोनस कितना हो गया उसमें, 22,000 बोनस हो गया। ट्रेवलिंग अलाउंस आपको पता है, ट्रेवलिंग अलाउंस जो होता है वो एग्जेम्प्ट होता है, छूट मिलती है उसको, अदरवाइज कुछ नहीं दिख रहा हमको। तो आप दो चीज़ आएगा, सैलरी, बोनस और ट्रेवलिंग अलाउंस एग्जेम्प्ट, तीनों को जोड़ देंगे तो मेरा क्या निकल जाएगा, ग्रॉस सैलरी। आपको पता है डिडक्शन चार्ज होता है 16 के तहत, अंडर सेक्शन 16 के तहत हम लोग डिडक्शन चार्ज करते हैं, 40,000 लेस कर देंगे तो मेरा रिजल्ट क्या आ जाएगा, इनकम फ्रॉम सैलरी क्लियर हो जाएगा। एक नंबर आपका कंप्लीट हो गया। अब दूसरा नंबर में आते हैं हम लोग, दूसरा नंबर में निकालते हैं इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। देखिए यहाँ पर लिखा gross annual value of self self residential house A, A का जो है सेल्फ रेसिडेंटल हाउस है 8,000 रुपया, और रेंटल हाउस जो दिया गया बी का कितना 6,000 रुपया। Net income from house property C situated in Japan 9,000 which was received there and later brought in India. तो सी का कोई चर्चा ही नहीं करना, सी को हमको दिखाना नहीं हो, जापान का है। तो यहाँ पे ए का तो हम लोग दिखा देंगे self occupied person annual value, income from house property headline लिखेंगे तो उसमें आपका सी, सी का जो सॉरी ए का जो होगा एनुअल वैल्यू क्या हो जाएगा, self occupied person annual value nil दिखा देंगे। और बी में क्या दिखाएँगे हम लोग, ग्रॉस एनुअल वैल्यू दिखाएँगे कितना हम लोग, 6,000 रुपया, ग्रॉस एनुअल वैल्यू 6,000। उस ग्रॉस एनुअल वैल्यू में क्या करेंगे, देखो यहाँ पर साफ साफ म्युनिसिपल टैक्स दिया हुआ ए का और बी का, बी का कितना 600 रुपया, म्युनिसिपल टैक्स लेस करेंगे तो मेरा निकल जाएगा annual value. Gross annual value में से म्युनिसिपल के कम जानते हैं कोई भी एक्सपेक्टेड रेंट वगैरह है नहीं, तो मेरा ग्रॉस जो निकलेगा ग्रॉस एनुअल वैल्यू ही 6,000 हुआ, तो उसमें से म्युनिसिपल टैक्स लेस कर दिया तो मेरा क्या निकल गया एनुअल वैल्यू। डिडक्शन पता है 30% चार्ज करेंगे तो निकल जाएगा हम लोग का इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी। आपका बी नंबर भी क्लियर हो चुका है, बाकी कोई खर्च को देखना नहीं है हम लोग को। अब सी नंबर में, तीसरा नंबर में इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस को देखते हैं हम लोग। देखो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस में आने वाला आपका सी नंबर पॉइंट से कोई मतलब ही नहीं है हम लोग को। देखो इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आएगा interest on D number point जो fix deposit with bank of Maharashtra 1500 रुपया, ये टैक्सेबल होता है, इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज में आ जाएगा।
उसके बाद interest on Japan government securities है, Japan government security but receive in India, और रिसीव कहाँ हुआ, इंडिया में, तो वो इसलिए टैक्सेबल हो जाएगा। तो हम लोग दिखाएंगे interest securities of Japan, interest on securities of Japan, bracket में लिख देंगे रिसीव्ड इन इंडिया, तो ये टैक्सेबल हो जाएगा। बस यही दो को अदर सोर्सेज में आ जाएगा, दोनों को जोड़ देंगे तो मेरा निकल जाएगा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेस। तीनों इनकम को जोड़ते हैं हम लोग, income from salary, income from house property, income from other sources, तो मेरा निकल जाएगा ग्रॉस टोटल इनकम। उसमें डिडक्शन चार्ज होगा। डिडक्शन जो देंगे हम लोग अस्सी सी के तहत, आपको पता अस्सी सी में सबसे पहले L I P life insurance premium deduction होता है, और दूसरा नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट आर्टिकल आठ के तहत जो होता है ये भी टैक्स छूट मिलती है। ये चीज़ के विषय में कई बार हम बता चुके हैं, आप इसको पढ़ भी लेंगे। आप आठ लिस्ट नंबर आठ को देखेंगे, आपको ऐसे भी रिडक्शन मतलब कि अंडर सेक्शन अस्सी सी को देखें तो अस्सी सी में वो मिल जाएगा। तो ये दोनों जो होगा आपका छूट मिलेगी, दोनों को जोड़ के या फिर दोनों को अलग अंडर सेक्शन अस्सी सी दिखा देंगे और एक दिखा देंगे आप एल आई पी और दूसरा दिखा देंगे एन एस सी आठ कर सकते हैं, एन एस सी शॉर्ट में उसको बोलते हैं नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट। ये भी आपका छूट मिलती है अस्सी सी में, दोनों को लेस करेंगे आपका income from total income complete निकल जाएगा। जब टोटल आपका इनकम निकल जाएगा तो आप नोट दे के लिख सकते हैं, और <coughs> ये वाला कंडीशन, सी वाला कंडीशन जो इसको नोट दे के लिख सकते हैं, नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। Income from house, income from house situated in Japan, pension from Japan government, neither receive in India nor acquired in India, hence not inclu-, includable in income. क्योंकि ये जापान से रिसीव हुआ है तो इसको जापान गवर्नमेंट ही इसको पेंशन देती है, तो इसलिए यह मतलब कि ये नहीं आएगा, आप इसको नहीं दिखाएं कंप्लीट, <clears throat> आपका कंप्लीट निकल जाएगा और मेरे ख्याल से आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। ये दो, ये दोनों ल-, ये, ये लाइन भी क्लियर हो गया इसमें और ये लाइन भी क्लियर हो गया इसमें, जो नोट लिखा है हम सी नंबर और बी नंबर दोनों पॉइंट, मतलब कि सॉरी ये कंडीशन और ये कंडीशन दोनों क्लियर हो गया, तो आपका ये क्वेश्चन बन जाएगा। नोट दे के लिखने का मन है लिख सकते हैं, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका आंसर कंप्लीट आ जाएगा। इसको भी सॉल्व करके हमको ग्रुप।